दोस्तों, एक वक्त था जब भारत के धरती पे कई सारे दुश्मन एक साथ एक वक्त पे ही राज कर रहे थे, जैसे कि मुगल, निजाम शाह, आदिल शाह, अंग्रेज। और उसी वक्त एक आदमी सामने आके शपथ लेता है कि मैं इस धरती को इन सब से स्वतंत्र बनाऊंगा, अपना खुद का स्वराज्य खड़ा करूंगा। उस वक्त मुगलों का नेतृत्व कर रहा था औरंगजेब और बाकी कई सारे सम्राट अपने अपने इलाके पे नेतृत्व कर रहे थे। औरंगजेब के पास बहुत बड़ी सेना थी और फिर भी इन्होंने उनके सामने डट के खड़े रहने की ठानी और ये शपथ ली कि मैं इनको यहाँ से भगा के रहूँगा। उस व्यक्ति का नाम था chhatrapati shivaji maharaj. Chhatrapati shivaji maharaj का जो जीवन काल रहा है दोस्तों, वो बहुत ज़्यादा मोटिवेटिंग रहा है मेरे खुद के लिए। मुझे जब भी मैं कभी किसी प्रॉब्लम में होता हूँ या कभी मुझे लगता है कि मैं डीमोरलाइज्ड हो रहा हूँ, तो मैं उनका जीवन चरित्र पढ़ लेता हूँ। बहुत सारे अच्छे अच्छे किताबें, नॉवेल्स ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल है, तो मैं वो पढ़ लेता हूँ। तो उनके जीवन काल में कुछ ऐसी घटनाएं हुई। अभी रिसेंटली हम लोग जो है एक स्टॉक मार्केट करियर में यहाँ पे शुरुआत कर रहे हैं, या कुछ लोग जो है बिगिनर्स है, कुछ लोग काफ़ी सारा वक्त ऑलरेडी दे चुके हैं, एक्सपर्टाइज है उनकी। तो कुछ जीवन काल में उनके कुछ घटनाएं ऐसी हुई कि जहाँ से हम मोटिवेशन ले सकते हैं, प्रेरणा ले सकते हैं हमारे स्टॉक मार्केट के करियर में। तो कौन सी है वो चीज़ें, वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। इस shivjayanti के इस अवसर पे मेरे दिमाग में बहुत दिन से चल रहा था कि मैं ये वीडियो पे, ये, ये टॉपिक पे एक वीडियो बनाऊं। तो अभी इस shivjayanti के अवसर पे हम लोग ये वीडियो यहाँ पे ये रिलीज़ करने जा रहे हैं। आप सभी से एक निवेदन है, वीडियो को लास्ट तक देखिए, हर एक लेसन आपके काम में आएगा, हर एक वर्ड आपके काम में आएगा। मुझे हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। सो चलिए देखते हैं क्या है वो लेसन्स जिनको हम chhatrapati shivaji maharaj के जीवन काल में से हमारे स्टॉक मार्केट के करियर के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारा ये जो वीडियो है, ये वीडियो का टॉपिक ही हमने रखा है chhatrapati shivaji maharaj and stock market. ये वीडियो, इस तरीके का वीडियो यूट्यूब पे पहली बार किसी ने बनाया है। ये जो चीज़ें हैं इनको पहली बार किसी ने लिंक करने की कोशिश की है, जो स्टॉक मार्केट में हम लोग डिसिप्लिन के लिए वहाँ पे कोर्सेज करते हैं या चीज़ें सीखते हैं, सो वहाँ पे रिलेट करने की कोशिश पहली बार यूट्यूब पे किसी ने की है।
सो आई होप मेरी ये कोशिश आप सभी को पसंद आएगी। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। सबसे पहली सबसे पहली घटना या इवेंट जो chhatrapati shivaji maharaj के जीवन में हुई वो ये कि उन्होंने जब उनकी उम्र 16 साल की थी तभी एक शपथ ली थी, स्वराज्य की शपथ ली थी। क्योंकि उस वक्त पे जो था, यहाँ पे जो शासक थे, मुगल शासक थे, वो बहुत ज़्यादा अत्याचार कर रहे थे लोगों पे जो यहाँ के लोकल रेसिडेंट्स थे। तो वो उनसे देखा नहीं गया और बचपन में ही 16 साल की उम्र में उन्होंने ये ओथ ली थी कि मैं यहाँ पे स्वराज्य स्थापित करके ही चुप बैठूंगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या लेसन ले सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सेट योर गोल्स अर्ली। हमारे यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम में इंडिया में जो है, हमारे करिकुलम में, एकेडमिक्स में स्टॉक मार्केट नहीं है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि लोगों को, बच्चों को थोड़े से लेट वक्त पे ये पता चलता है कि ऐसी भी कोई चीज़ है। दूसरी चीज़, लोगों में अवेयरनेस ये नहीं कि ये टेक्निकल चीज़ है, ये कोई सट्टा बाजार नहीं है, यहाँ पे कोई गैम्बलिंग नहीं है, ये एक टेक्निकल चीज़ है। इसका नॉलेज अगर हमें बचपन में ही मिल जाए, ये खास करके उनके लिए ये वीडियो है जो कि एस्पायरेंट्स है स्टॉक मार्केट के, जो चाहते हैं कि उनके घर में कोई फ्यूचर में ये स्टॉक मार्केट ऑप्शन ऑप्ट करे, तो वो अपने घर में जो छोटे बच्चे हैं उनको एक सही वक्त पे उनको ये गोल सेट करने को बोल सकते हैं कि तुझे ये सीखना है और सीख के ही करना है, बिना सीखे नहीं करना है। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई कि अपने जो गोल्स है वो बहुत जल्दी सेट करने पड़ते हैं, तब प्रिपरेशन के लिए हमें अच्छा टाइम मिलता है और विदाउट प्रिपरेशन हमें कुछ नहीं करना है। दूसरी, औरंगजेब ची भेट, मतलब मीटिंग विथ औरंगजेब। chhatrapati shivaji maharaj ने उस वक्त पे जब उनके सबसे बड़े दुश्मन थे औरंगजेब, उस वक्त औरंगजेब को मिलने के लिए उनके दरबार में सीधे चले गए थे। वो उनका इनविटेशन आया था तो ये रिजेक्ट कर सकते थे, लेकिन ये इन्होंने ठान ली थी कि मैं जाके आग से आग लड़ा के बात करूंगा, तो वहां पे ये चले गए थे। तो टेक बिग रिस्क, यस, अगर आपको कुछ साबित करना है, कुछ प्रूव करना है, तो आपके, आपको आपके जीवन में बड़े रिस्क लेने पड़ेंगे, भले वो स्टॉक मार्केट हो, कोई बिजनेस हो, कोई आइडिया हो। क्योंकि आप स्टॉक मार्केट में एक चीज़ ध्यान में रखिए, आपका कॉन्फिडेंस आप खुद को आप खुद ही दिला सकते हैं, और वो कैसे हो सकता है जब आपको सक्सेस मिले। तो एक मैसेज वहां पे थ्रो करने के लिए chhatrapati shivaji maharaj आगरा चले गए थे उनके दरबार में, दिल्ली में। तो औरंगजेब के सामने खड़े होकर उन्होंने उनके साथ वहां पे एक क्लैश भी हुआ था। उन्होंने गलत रो में उनको खड़ा खड़ा किया था, उनसे छोटे सिपाही आगे खड़े किए गए थे और एक बड़े शासक होके इनको पीछे खड़ा किया गया था, और उन्होंने मुंह पे वहां पे बोल दिया था कि हमारा अपमान हम सहन नहीं करेंगे। और साथ में उस वक्त छोटी उम्र में उनके सुपुत्र जो अगले छत्रपति थे संभाजी महाराज, उनको भी वो ले गए थे दरबार में।
तो उनका ये जो हौसला है ये बताता है कि हमें जीवन में बड़े रिस्क लेने पड़ेंगे, तब जाके हम खुद भी बड़े बन पाते हैं। क्योंकि वो अगर रिस्क को हम लोग वहाँ पे एलिमिनेट कर सके लेने के बाद, तो बहुत ज़्यादा चीज़ें हम लोग सीख सकते हैं और खुद का कॉन्फिडेंस भी गेन कर सकते हैं। इसी इवेंट का नेक्स्ट इवेंट है जो कि था आग्राहून सुटका, मतलब एस्केप फ्रॉम आगरा। वहाँ पे उस औरंगजेब के साथ झगड़ा करने के बाद औरंगजेब ने chhatrapati shivaji maharaj को कैद में रख लिया था। बहुत सारे दिन कैद में रहने के बाद वो वहाँ पे ट्रैप हो चुके थे, तो उनको वहाँ से निकलना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि औरंगजेब ये मानता था कि अगर मैं इनको कैद में रखूँगा तो वहाँ पे उनके मुल्क पे वो उनकी जो फौज है, वो सेना है, वो वीक पड़ जाएगी और मैं इन पे जल्दी हावी हो जाऊँगा। लेकिन एक प्रॉपर टाइमिंग ऑफ एग्जिट सीखने के लिए ये इवेंट बहुत अच्छा है। अगर आप कोई ट्रेड में फंस जाते हैं तो आपको एक प्रॉपर टाइमिंग ढूंढना पड़ेगा उस ट्रेड में से निकलने के लिए या कोई उस तरीके के डील में से निकलने के लिए, क्योंकि सही वक्त पे अगर एग्जिट ली जाए, भले ही वो थोड़ा सा लॉस लेके भी हमें निकलना पड़े तो भी चलेगा, इसका भी एक आगे पॉइंट है, तो भी चलेगा, लेकिन proper timing of exit is very important. लालची नहीं होना है, ग्रीडी नहीं होना है, टेक्निकली जो अपना है उतना अगर प्रॉफिट मिल रहा है तो लेके निकल जाइए। ओके, सो इसीलिए प्रॉपर टाइमिंग ऑफ एग्जिट जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग इस इवेंट पे से ये सीख सकते हैं। उसके बाद है महाराजांचे गुप्तहेर, मतलब intelligence department of shivaji maharaj. उनके पास एक फौज में एक ऐसी सेना थी, एक ऐसा ग्रुप था जो चारों तरफ जितने भी दुश्मन थे उनके फौज में घुस के वहाँ की हर एक न्यूज़ यहाँ पे अपडेट देते थे। और उस टाइम पे कोई सोशल मीडिया नहीं था, इंटरनेट नहीं था, कॉलिंग नहीं था, टेक्नोलॉजी नहीं था, कुछ भी नहीं था, नथिंग। तो ये हमें सिखाता है स्टे अलर्ट, हमारे आजू बाजू में क्या हो रहा है। स्टॉक मार्केट में अगर आप ट्रेडर है तो स्टॉक मार्केट में क्या चल रहा है, जैसे कि ग्लोबली कुछ अगर हो रहा है, वॉर हो रहा है, ये हो रहा है, तो उसका भी अलर्ट हमें पता रहना चाहिए कि क्या अपडेट्स है, वो रिजॉल्व होने वाला है या बढ़ने वाला है, कोई नई चीज़ आ रही है, कोई नया कोविड जैसा कुछ आ रहा है या कुछ भी। तो अलर्ट रहना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि सिर्फ टेक्निकली फॉलो, थोड़ा सा उसके बारे में अलर्ट रहना बहुत ज़रूरी है। एक छोटा अनाउंसमेंट मार्केट में चार से छः परसेंट का क्रैश आराम से करवा देता है पाँच दस मिनट के दौर पे। हमने देखा है, बहुत बार देखा है एक अनाउंसमेंट की वजह से क्या हो जाता है। फॉरेन में भी हमने देखा है बहुत सारे मार्केट्स में ऐसा होता है। सो, इसीलिए अलर्ट रहना बहुत ज़रूरी है। सो, उसके लिए हम लोग जैसे ही महाराज एक गुप्तहेर उनके रखते थे अलग अलग क्वालिटी के, तो हम लोग भी अलग अलग टूल्स, अलग अलग वेबसाइट्स, अलग अलग ब्लॉग्स हम लोग फॉलो कर सकते हैं, न्यूज़ हम लोग देख सकते हैं और अलग अलग सोर्सेज से हम लोग खुद को अलर्ट रख सकते हैं।
उसके बाद है अफजल खानाचा वध, killing of Afzal Khan. Know and eliminate the enemies in growth. आपको आगे बढ़ाने में जो कोई बैरियर्स है, जो कोई एनिमीज है, एनिमीज में पर्सन्स के बारे में नहीं बोल रहा हूँ मैं, चीज़ों के बारे में बोल रहा हूँ, उनको आपको एलिमिनेट करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप उनको एलिमिनेट नहीं करेंगे आप खुद के ग्रोथ पे कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाएंगे। उस वक्त अफजल खान ये जो था ये वहां पे उनके किले के नीचे उनको मिलने के लिए आ गया था, लेकिन उसका जो मिलने का इंटेंशन था वो बहुत गलत था। वो एक्चुअली उनको मारने के लिए आया था, लेकिन वो पूरे तैयारी के साथ वहां पे चले गए थे और उन्होंने उल्टा उसका ही वध कर दिया था, उसको ही मार दिया था। तो ये जो है know and eliminate the enemies in growth, आपको ग्रोथ में जो बैरियर्स है, एनिमीज है, वो पहचानिए। मैं चीज़ों की बात कर रहा हूँ, और उन चीज़ों से दूर रहिए, उन चीज़ों को हटा दीजिए अपने पाथ में से। उसके बाद ये सबसे इंपॉर्टेंट पुरंदरचा तह, ट्रीटी ऑफ पुरंदर, बहुत फेमस है इतिहास में, हिस्ट्री में। एक वक्त ऐसा आया था कि chhatrapati shivaji maharaj चारों बाजू से घेरे जा चुके थे। एक अकेली फौज जो जीरो से उन्होंने स्टार्ट किया था, शून्य से विश्व निर्माण करने की जो उन्होंने ठानी थी, और बहुत सारी फौज जो अपोजिशन में थी, एनिमीज थी, वो ऑलरेडी वहां पे थी, तो उन्होंने घेर लिया था। तो उस वक्त पे वहां पे मुगलों ने एक चाल खेली थी। एक हिंदू राजा शासक थे जयसिंह मिर्जा, उनको भेजा गया था chhatrapati shivaji maharaj से पुरंदर का तह करने के लिए। तह मतलब क्या हुआ, settlement, kind of settlement, treaty कहते हैं उसको। मतलब मैं पीछे हट जाऊंगा, आप आपकी सेना पीछे हटा दीजिए और उसके बदले में मैं आपको कुछ दूंगा। तो कुछ किले chhatrapati shivaji maharaj ने वहां पे जो पहले लड़ाई करके जीते हुए थे वो उनको देने पड़े थे। तो ये होता है perfect use of stop loss. एक वक्त ऐसा आता है कि ट्रेड में हमें स्टॉप लॉस हिट होने देना भी जरूरी है। अगर हम लोग स्टॉप लॉस यूज नहीं करेंगे तो हम लोग कितना नीचे जाके हम लोग हमारा माइंडसेट बना पाएंगे कि चल भाई यहाँ पे मैं लॉस बुक कर सकता हूँ या बुक कर लूंगा, ये हमें नहीं पता है, पता होता है। लेकिन ट्रेड में एंटर करते ही अगर हम लोग स्टॉप लॉस लगा देते तो एक फिक्स हो जाता है एक चीज़ कि इतना नीचे जाने के बाद स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा तो मेरा ट्रेड वहां से ऑटोमेटिकली एग्जिट हो जाएगा। तो ये सेम चीज़ यहाँ पे हम लोग सीख सकते हैं ट्रीटी ऑफ पुरंदर में। तो बाद में उन्होंने वो किले वापस ले लिए थे, बहुत टाइम नहीं लगा उनको वो किले देके ले लेने के लिए, लेकिन उस वक्त पे उन्होंने स्टॉप लॉस हिट होने दिया। बाद में आप सीखने के बाद वो अर्न कर लीजिए जो लॉस में आपने उस दिन स्टॉप लॉस में गवाया है, लेकिन उस वक्त पे स्टॉप लॉस हिट होने देना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपका कैपिटल पूरा वाइप आउट हो गया तो आप वापस वो भर नहीं पाओगे, क्योंकि आपके पास ट्रेडिंग के लिए पैसा ही नहीं बचेगा। ठीक है, इसलिए ये चीज ध्यान में रखिए।
उसके बाद शाहिस्ते खानची फजीती, अटैक ऑन शाहिस्ते खान। मैसेज है take risk and get rewards. Stock market is all about risk to reward ratio. आप कितना रिस्क लगा के उसके एक्सपेक्टेशन में कितना रिवार्ड के एक्सपेक्टेशन रखते हो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसे कि शाहिस्ते खान जो था वो पुणे में घुस के आ गया था और उनका जो बचपन का घर था shivaji maharaj का, लाल महल में वो जाके रुक गया था और वहां से वो कंट्रोल कर रहा था चीज़ें लोकली। तो इनो chhatrapati shivaji maharaj ने और उनके सेना ने क्या किया कि उस महल में घुस पे उस घुस के उसके ऊपर अटैक किया। एक्चुअली उसमें तो वो बच गया था, लेकिन उसके चार उंगली वहां पे कट हो गई थी। लेकिन उसके बाद वो बहुत डर गया था और वहां से वो भाग गया था, छुप गया था कहीं जाके। तो इन्हें इन्होंने क्या किया कि एक रिस्क लिया इतने बड़े महल में जहाँ पे हजारों में लाखों में उनकी सेना है, लेकिन ये बीच में घुस के कुछ, मुझे जहां तक पता है सौ से कम लोग साथ में लेके ये वहां पे गए थे, एक बारात के रूप में वहां पे चले गए थे भेष भेष बदल के और अंदर घुस गए थे। लेकिन उसका फायदा ये हुआ कि वो इतनी बड़ी सेना को वहां से हटा पाए। सो आपको रिस्क तो लेने पड़ेंगे, तभी जाके आपको रिवार्ड्स मिलेंगे। वो रिवार्ड में उनको मिला, उनका जो बचपन का घर था वो लाल महल वो खाली हो गया, वो वापस वापस शिफ्ट हो गए। दूसरी चीज, एक मैसेज पूरे इंडिया में वहां पे चला गया कि ये जो आदमी है ये बहुत ही खतरनाक है, इनसे बच के रहना पड़ेगा। सो ये भी एक रिवार्ड ही होता है, क्योंकि खुद की एक इमेज बन जाती है, तो हमें भी ये फॉलो करना पड़ेगा। नेक्स्ट इज महाराजांचे खलबत आणि गनिमी कावा, मतलब planning and strategy of guerrilla warfare. उनके केस में गोरिल्ला वॉरफेयर हम लोग कहते हैं, क्योंकि वो जो वॉर करते थे, वो जो अटैक्स करते थे, वो गोरिल्ला वॉरफेयर को यूज करते थे। एक टेक्निक है जिसके अंदर होता है कि एकदम सडनली अटैक करना और इतने जोर से अटैक करना कि सामने वाले को समझने से पहले वो खत्म हो जाए, एकदम इंप्रेशन के साथ अटैक करना। तो हमें क्या करना है, test and practice the strategy. ये कब पॉसिबल है? क्योंकि वो प्लान कर पाते थे, प्लान करते थे, तब जाके वो पॉसिबल हो पाता था। वो घंटों घंटों रात रात भर अपने जो इंपॉर्टेंट उनके सेना के लोग थे उनको साथ में लेके खलबत करते थे। उसको मराठी में खलबत कहा जाता है, मतलब वो सबको लेके एक डिस्कशन करते थे कि ये पॉसिबिलिटी है, वो पॉसिबिलिटी है, ये भी पॉसिबिलिटी है, ऐसा हुआ तो क्या करना है, वैसा हुआ तो क्या करना है। तो इसको कहा जाता है प्रैक्टिस। अगर आपके पास कोई स्ट्रेटेजी है तो उसको टेस्ट करना ज़रूरी है, प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, तब जाके ही आप उसमें सफलता पाओगे। सो ये हम लोग यहाँ से सीख सकते हैं। और नेक्स्ट इज टूल्स, महाराजांचे हत्यार व शोध, वेपन्स डेवलपमेंट एंड यूज।
उन्होंने उनके काल में बहुत सारे नए नए वेपन्स ऐसे हैं जो उन्होंने खुद खोजे थे, मतलब उसके डिज़ाइंस उन्होंने खुद किए थे, जो आज तक एक बेंचमार्क बन के बने हुए हैं कि ऐसे वेपन्स उन्होंने बनाए हैं। तो आपको भी यहाँ से ये सीखना है कि यूज़ ऑफ मॉडर्न टूल्स, आपको खुद के टूल्स डेवलप करते आने चाहिए, खुद के नए नए टेक्निक्स, नए रिसोर्सेस, नए आइडियाज़, कुछ भी हो सकता है। आप रिकॉर्ड मेंटेनेंस लीजिए, आप वो वो वॉच लिस्ट लीजिए, कुछ भी लीजिए, ये आपको सारी चीज़ें जो है ये आपको खुद के तरीके से मॉडर्न टच में उसको यूज़ करते आने चाहिए या उसको बनाते आने चाहिए। So use of modern tools ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको हमें स्टॉक मार्केट में फॉलो करना चाहिए, डेफिनेटली फॉलो करना चाहिए। तो दोस्तों ये थे वो सारे इवेंट्स जिनके बारे में मैं आपके साथ बात करना चाहता था, जहाँ से मैं आपको बताना चाहता था, एक मैसेज देना चाहता था कि आप भी इन चीज़ों से सीखिए और ख़ुद को ग्रो करिए। आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया हो। बहुत सारे दिनों से मैं ये वीडियो के पीछे था, मैं सोच के ये बना रहा था और एक क्लियर मैसेज मैं आपको देना चाहता था, जो भी पॉजिटिव साइंस है वो आप तक पहुंचाना चाहता था। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़रूर लाइक कर दीजिए और ये वीडियो आपके फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करिए जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे दिया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.